ये दवा एलोपैथी की दवा मिलने के बावजूद।
कि आप दानी हैं, ज्ञानी हैं, अंतर्यामी हैं, बहुत बड़े स्वामी हैं, शक्तिमान हैं, बुद्धिमान हैं, बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि आप पुरुष ही नहीं।
चैनल Zhannath पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है आरजे आर्यन।
एक हजार डॉक्टर तो अभी कोरोना की डबल वैक्सीन लगाने के बाद मर गए। कल क्या समाचार है? एक हजार डॉक्टर डबल वैक्सीन लगाने के बाद भी मर गए। अपने आप को ही नहीं बचा पाई, वो कैसी डॉक्टरी। तो मैंने कहा डॉक्टर बनना है तो स्वामी रामदेव जैसा बन, जिसके पास में कोई डिग्री नहीं और सबका डॉक्टर है।
बम बम बोले, बम बम बोले, बम बम बोले, प्रभु की जय हो।
योग गुरु रामदेव बाबा ने फिल्म अभिनेता आमिर खान के कार्यक्रम सत्‍यमेव जयते का एक पुराना वीडियो शेयर किया। इस वीडियो में दावा किया जा रहा है कि फार्मा कंपनी और डॉक्टर की साठगांठ के चलते मोनोपॉली के कारण जरूरतमंद को कई गुना अधिक कीमत पर दवा खरीदने पर मजबूर होना पड़ता है। वीडियो में समझाया जा रहा है कि जेनरिक दवा डॉक्टर द्वारा लिखी जा रही दवाओं से कितनी सस्ती होती है, फिर भी मरीजों को महंगी दवाइयां लेना उनकी पहली मजबूरी हो जाती है। रामदेव ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि इन मेडिकल माफियों को, माफियों में हिम्मत है तो आमिर खान के खिलाफ मोर्चा खोले। बात यह है कि allopathic बनाम aayurved की जंग जो है वो थमने का नाम नहीं ले रही है। जिस तरीके से एलोपैथी ने aayurved और खासकर रामदेव बाबा पर इल्ज़ाम लगाए थे कि वे कहीं ना कहीं देश में चल रहे वैक्सीन और एलोपैथी के इलाज को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक उल्टे ही aayurved यानी रामदेव बाबा ने भी ये इल्ज़ाम लगाए हैं कि कहीं ना कहीं एलोपैथी की जो ब्रांडेड कंपनियां होती है वह डॉक्टरों के साथ सांठगांठ करती है, जिसके कारण मरीजों को महंगी कीमत चुकाना पड़ती है। यदि हम पिछले कुछ महीने की बात करें, खासकर म-, अप्रैल और मई की बात करें, तो देश में कोरोना की द्वितीय लहर पर भले ही सरकार ये दावा कर रही है कि हमने काबू पा लिया, लेकिन सच्चाई सबके सामने है कि किस तरीके से लोग कोरोना से ज़्यादा सही इलाज नहीं मिलने के कारण मरे हैं, ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण मरे हैं और खासकर इंजेक्शन नहीं मिलने के कारण मरे हैं। ये भी हमने देखा है कि इंजेक्शनों की जो कीमत है वो अपनी मूल कीमत से कितनी ज़्यादा फार्मा कंपनियों ने वसूली है, ये भी सामने है। तो क्या Baba Ramdev का ये ट्वीट, आमिर खान का ये वीडियो वापस से एलोपैथी को निशाने पर ला देगा, या फिर Baba Ramdev सिर्फ अपनी aayurved और खासकर अपनी पतंजलि की दुकान को बचाने के लिए ये वीडियो शेयर कर रहे हैं?
मतलब ये।